ये वो एक खुबसूरत मासूम सा चहरा है जो कि एक समय में इसके आसपास के और स्कूल के हर एक लड़के दिवाने हुआ करते थे लेकिन इसकी यही मासूमियत यही खुबसूरती इसके लिए कब नर्क का दरवाजा खोल देती है इस बेचारी को भी नहीं पता चलता और कीन मानो मेरी आँखे नम हो गई इस स्क्रिप्ट को लिखते वक्त कि कोई इंसान इस हद तक भी गिर सकता है वैसे इसके साथ घटी घटना इतनी भयानक है कि इसके दर्द को बयान करने के लिए भी सब्द कम पड़ जाए क्यूंकि इसके वन साइड लवर ने जुंकु अब आगे बढ़ने से पहले आप सभी को मैं बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर मैं किसी भी तरीकी की रियल घटना वाली फोटो और वीडियो ज नहीं दिखा सकता और नहीं मैं रेकमेंड करूंगा कि आप खुद से जाके सर्च करके देखें और हाँ गाईज अगर सुनने के लिए अपने दिल को मजबूत कर लो क्योंकि हम यहाँ पर दिखाते हैं देश दुनिया की डार्क रियालिटी तो ये दर्दना कहाने शुरू होती है सन 1988 से जब जुनकोफ रूटा नाम की लड़की अभी अपनी स्कूली पढ़ाई ही कर रही होती है पढ़ने में बहुत तेश थी बहुत होस्यार होने के साथ साथ ये बहुत खोबसूरत भी थी और इसी खोबसूरती के वहां के सभी लड़के दिवाने थे और इसलिए नजाने कितने लड़कों ने जुनकोफ रूटा को परपोज किया था लेकिन जुनकोफ रूटा का पसंद नहीं आया कि कोई लड़की उसे मना कर दे होते हैं ना ऐसा कुछ लड़के जो कि लड़कियों के ना कोई एकसेप्ट नहीं कर पाते हैं उनको ऐसा लगता है कि उनका इगो हट हो गया सो मानो यहां पर भी कुछ ऐसा ही हुआ मियानो हिरोशी एक आम नाबालिक लड़का नहीं था बलकि उसके उपर न जाने कितने ही क्राइम के आरोब थे लेकिन वो नाबालिक था इसके चलते पुलिस उसे छोड़ दिया करती थी लेकिन उससे भी बड़ी बात यह है कि मियानो याकुजा गैंग का मेंबर था जो कि उ और आप करना तो छोड़ो उसके बारे में कलपना तक नहीं करते तो 25 नवंबर 1988 को तकरिवन साम का वक्त हो रहा था जहां पे जुमकफ रूटा अपने घर की ओर लौट रही होती है कि रास्ते में एक मोटर चालक उसे हलकी सी टकर मार करके नीचे गिरा देता है और उसे फ पहले से प्री प्लांड होता है क्योंकि मियानों ने जब जुमकफ रूटा को रास्ते से गुजरते हुए देखा तो उसने अपने नूबुहारा फ्रेंड को कहा कि तुम अपने इस बाइक से जाओ उसे हलकी से टकर मारना और उसे परिशान करना ताकि मैं एक हीरो की तरह एंट्री ले सको और हुआ भी कुछ ऐसा यह सब देख करके उसके अंदर थोड़ा सा ट्रस्ट बिल्ड हुआ यानि कि मियानों के प्रती और उसके बाद मियानों ने जुमकफ रूटा को घर तक छोड़ने का ओफर दिया और कहा कि मैं तुम्हें घर तक छोड़ देता हूं हो सकता है कि रास्ते में वो तुम्हें दुबारा तंक करें अब मियानों ठहरा जुमकफ रूटा का क्लास मैट और यहां पर जो उसने किया था उससे भी उसका और ट्रस्ट बिल्ड हो गया और इसी लिए जुमकफ रूटा बिना कुछ सोचे समझे उसके साथ चल देती है और अब यहीं से वो पूरा गेम सुरू हो जाता है मियानों सबसे पहले जुमकफ रूटा को एक खाले गुडाउन में ले करके जाता है वहां ले जाने के बाद सबसे पहले वो खुद की सच्चाही बताता है कि अभी जो भी कुछ हुआ वो बाइक वाला जिसने टकर मारी वो मेरा ही एक फ्रेंट था ये सब कुछ प्री प्लांट है और हम दोनों एक याजुका गैंग के मेंबर हैं और अगर तुमने यहाँ पे सोर स्राबा किया और मेरी बात नहीं मानी तो मैं तुम्हें यहीं पे पांसे मार दूँगा और ये सारी बाते सुनने के बाद बेच डर का फाइदा उठा करके उस मियानु ने उसके साथ कर्मकांड किया बेचारी बेबस रही और कुछ ना कर पाई लेकिन यहाँ पर यह कहानी खत्म नहीं होती है जिसके बाद मियानु जुंकु फुरुटा को एक टैक्सी के माध्यम से होटल में लेकर के जाता है होटल में कॉल करके ये सारी बात बताता है जो उसने अभी कर्म कांड किया था ऐसे बताता है जैसे कि मानो उसने कोई बहादूरी का काम किया हो और ये सारी बाते सुनने के बाद नुबुहरा और उसके साथ मौजू दो और लड़के जो अगुराव और याशुशी ये कहते हैं कि तु तुमने मेरी बात नहीं मानी या फरियां से भागने की कोशिस की तो मुझे तुमारे घर का एड्रस पता है हमारे गैंग के लीडर हमारे गैंग के मेंबर तुमारे घर वालों को जान से मार देंगे और ये बाते सुनने के बाद जुंकु फूरुटा और बेज्यादा बेबस हो जाती है वो चाह कर भी भागने की कोशिस तक नहीं कर पाती इसलिए जब वो चारो आते हैं तो उसे अपने घर यानि की नुबु हारू के घर उस लड़की को ले करके चले जाते हैं दरसल नुबु हारू के जो माता पिता होते हैं वो घर पे बहुत कमी रहा करते थे काम का उनका आना जाना घर पे हुआ करता था और यहां तक बात पहुंचते पहुंचते तकरीबन 26 नमबर की अब सुबा होने को थी और इसलिए दूसरी ओर जुंकु फुरूटा के पेरेंट्स बहुत जदा परिसान होने लगे कि अभी तक वो घर क्यों नहीं आई और इसलिए के लापता होने की रिपोर्ट थाने में लिखवा देते हैं और जैसे ही ये खबर मियानों और उसके बागी तीन दोस्तों को पता चलती है तो वो जुंकु फुरूटा को डरा धमका करके घर पे कॉल लगवा करके ये कहलवा देते हैं कि मैं एक अपने फ्रेंड के यहां आ वापिस ले लेते हैं और इधर मियानों और उसके बागी की तीनों दोस्त मिल करके इधर जुंकु फुरूटा के साथ जो मन में आया वो करना शुरू कर देते हैं मतलब आप जो सोच नहीं सकते वो करना शुरू कर देते हैं और नुबुहारू का एक घर घर ना रहकर के ब लेकिन जब नुबुहारा के माता पिता घर पे आते तो उससे ना पहले ही डरा धमका के ये बता दिया जाता कि जब हमारे माता पिता आएंगे तो तुम्हें एज़ा मेरी गल्फेंड की तरह ट्रीट करना है कि तुम्हें ये दिखाना है कि तुम्हें ये दिखाना है कि तु उसके माता पिता चूं तक नहीं कर पाते क्योंकि उन्हें डर था वो अंदर से डरे हुए थे क्योंकि वो जानते थे कि ये किस गैंक के मेंबर हैं और अगर वो कुछ ऐसी हरकत करते हैं तो शायद उसका बेटा भी उसके प्रती हिंसक हो सकता था और इसकी डर की वज़ा से व अब वो गल्फेंड वाला नाटक भी खत्म हो चुका था क्योंकि अब उन्हें समझ में आया चुका था कि उनके माता पिता अब तो मूग खोलने से रहे और इसलिए अब सब कुछ खुल्याम होने लगा और इन्हीं साथ दिनों के अंदर ही जुनको फुरुटा के साथ तक पुलिस को कॉल भी लगा देती है और कॉल लग जाता है पुलिस उठा भी लेती है लेकिन यहाँ पर हम यह कह सकते हैं कि उसका दुरभाग था या फिर जो होना था वो होना ही था इसलिए वहाँ पर मियानों आ जाता है और जल्दी से call disconnect कर देता है जिसके बाद पुलिस call back भी करती है फिर मियानों call उठा करके उसे बोलता है I'm sorry गलती से call लग गया था और call disconnect ह हो जाता है जिसके बाद मियानों का गुस्सा सर पे आ जाता है और इसलिए गुस्से में आ करके जुंको फृटा के पैरों पे जलनसेल तेल लगा करके उसे धीरे-धीरे किस्तों में जलाता है और अब आगे चलकर के पुलिस वालों को इस बात की थोड़ी भनक तो लग जा जबकि उन्हें सब कुछ पता था इनफैक्ट उनकी आखों के सामने वो सब हो रहा था इसके बाप जूद भी उन्होंने पुलिस वालों को ऐसी बाते बोल करके वापिस भेज देते हैं और पुलिस वालों के सबसे बड़ी भूल यहां पर यह हो गई थी कि वो घर की बिना तलासी लिये ही उसकी बातों में आ करके वहां से चले गए और अगर पुलिस वालों ने तलासी ली होती तो शायद आगे की कहानी कुछ और होती लेकिन ऐसा नहीं हुआ फिर इसी तरीके से दिन बीटते गए बेचारे जुंको फ्रूटा टॉर्चर को सहती गई एक एक दिन में नजाने कितने लड़के आया जाया करते और वो भी अननेच्रल तरीके से उसके साथ संबंद बनाया करते और उसे उसी हालत में छोड़ दिया करते और उसके बाद एक बार तो ऐसा भी हुआ कि जुंको फ्रूटा के हाथ को उपर करके बांद दे गया और बिना कपड़ों के लटका दिया गया और उसके बाद उसके बदन को ना पंचिंग बैक की तरहा हिट करा गया बहुत सारे मुक्या मारी गई जिसके बाद उसकी हालत इतनी गंबीर हो गई थी कि वो अब मुझसे सांस ल lleने को मजबूर हो गई थी और जब चारों यह सब करके ठक जाया करते थे तो अपनी ठकान मिटाने के लिए सिगरिट पीना सुरू करते और जब सिगरिट आकरी में बच जाया करती थी तो आकरी जलतीवी सिगरेट को बुझाया करते थे उसके बदन से रगड़ के इतना ही नहीं मोम बत्ती को जला करके गरम मोम को उसके बदन पे टपकाते और उसके चेहरे पे भी टपकाया जाता इतना ही नहीं यहां तक कि उसके पलकों तक को भी जला दिया गया था और तो और उसके ख लोहे के रोड, प्लास्टिक के सामान, यहां तक की जलतु ही गर्म बलब को भी उसके प्राविट पार्ट में डाल दिया गया था, लेगन ऐसा नहीं है कि यह सब करने के बाद उन चारों हैवानों को थोड़ी दया आ गई हो और उस बेचारी को छोड़ दिया हो, बलकि यह प्राविट पार्ट और इंटर्नल ओर्गंस इतने जदा डैमज हो चुके थे कि वो अब अपनी यूरीन को भी कंट्रोल नहीं कर पा रही थी, यहां तक कि उसका डैजिस्टिंग सिस्टम भी बिलकुली डिस्ट्रोय हो चुका था, वो जब भी कुछ खाना पिना खाती थी तो वो उल्टी कर देती थी और इसी उल्टी करने की वज़ा से भी उसे खोब मारा पीटा जाता था, अब इतनी मार पीट और लंबे समय से टॉर्चर सहने के बाद जुंको फूर्टा के बदन पे अब कोई ऐसा हिंसा नहीं बचा था, जहां पे कोई जखम ना हो और वही जखम अब नासूर का रूप ले चुके थे, उसे अब थोड़ी गंधानी सुरू हो गई थी, और उसी की वज़ा से अब चारों लड़कों का इंटरस्ट जुंको फूर्टा से खत्म होने लगा, लेकिन उनके अंदर जो हैवानियत थी, उसे निकालने के लिए कोई और तो 1988 से अब जुरू हो गया, 1989 चार जनवरी का दिन होता है, जहां पे मियानों एक गेम के अंदर बहुत सारा पैसा हार जाता है, जिसके चलते वो बहुत ही ज़दा गुसे से आग बबूला होता है, और अपने गुसे को सांथ करने के लिए चला जाता है जुंको फूर्टा के पास उसके साथ फिर से वही सारे टॉर्चर को दोहराता है, लेकिन अपसोस इस बार बेचारे जुंको फूर्टा उस टॉर्चर को सहन नहीं कर पाती है, और रात के समय दम तोड़ देती है, जिसके बाद उन चारों ने मिलकर के इसका ठीकाने लगाने का सोचा, पहले तो उनने सोचा किसे समुदर में फेक आएंगे, इसलिए पहले तो कंबल में लपेटा जाता है और ड्रम के अंदर डाला जाता है, ड्रम में डालने के बाद सीमेंट और कॉंक्रीट का मिक्चर बना करके उसके अंदर डाल के उसे जमा दिया जाता है, फिर उसे फेकने के लिए समुदर की ओर ले जाया जाता है लेकिन उन्हें रास्ते में एक सुनसान जगा दिखाई पड़ती है और उसे सुनसान जगा परिफेक करके आ जाते हैं अब आपको लग रहा होगा कि आखिरकार फिर ये चारो लड़के पकड़े ही कैसे गए थे तो पकड़े जाने की वज़ा वो लड़की बनती है जब इनका जुमकू से इंटरस्ट खतम हुआ था तो इन्होंने 19 साल की लड़की को पकड़ लिया था 27 दिसंबर 1988 को और उसे व दो महीने और बीत जाते हैं लेकिन एक बार उसके घर पे इन्वेस्टिगेट किया गया तो उसके घर पे कुछ अंडर गार्मेट्स मिलते हैं लड़कियों के जिससे कि पुलिस वालों को काफी ज़्यदा शक हो जाता है और इसलिए फिर दोनों को पकड़ करके दोनों को अ अगुरा ने उधर बैठे हुए सारी सचाई बता दी है इसलिए अब उसने सोचा कि सचाई चुपाने का कोई फाइदा नहीं मुझे भी बता देना चाहिए और इसलिए वो सारी बात बताता है और पुलिस वालों को उस जगा पर ले करके जाता है जहां पर उसने ड्रम को पुलिस वाले ड्रम को देखरके हैरान हो जाते हैं और ड्रम को काट करके जब देखा गया तो पता चला कि उसके अंदर एक लड़की की भstep है जिसके पहचान कर पाना अबमुम के नहीं था लेकिन फिर भी फिंगर प्रिंट के जरिये उसके पहचान कर ली गई पुलिस वा जोर दिबाव डालने पर 20 साल की इसके साथ जो भी कोई सामिल थे उन्हें भी जेल हुई और यहां पर यह भी कहा गया कि नाबालिक होने की कारण इसे ज्यादा इन्हें सजा दी ही नहीं जा सकती और एक इंपोर्टेंट बात इसके नाम को भी रिवील करने से मना किया गया थ अब से क्योंकि यह नाबालिक थे लेकिन सभी पत्रकारों में से एक पत्रकार ने हिम्मत दिखाई और उसके नामों को फ्रंट पेज पर ही तब झाब दिया था यह लिखते हुए कि इन्होंने जो हैवानियत दिखाई है इसके पास अब कोई भी हुमन राइट्स नहीं वालिक ऐसे लोगों को जीने का अधिकार तो है ही नहीं वैसे आपका कहना चाहते हैं इसके उपर अपने महत्त पूर्ण राय कॉमेंट में जरूर लिखें